हेलो जी राम राम सारान है किसे हो उमीद है सारे बडियों होंगे और मैं काफी दिन हो गए थे ब्लोग बनाया तो आज मैं सोची आज एक छोटा सब लोग सेर कर देती हूं आप लोगों के साथ क्योंकि अभी में लाग रही हूं सिलाई में तो थोड़ी बीजी रहती हूं न और फिर आग गया जाएंगे बच्चे और सर्दिया भी तक बहुत ज़्यादा हो रही थी अब थोड़ी कम है मेरे तो आज भी नाक और गाल कती लाल हो रहे हैं तो आभी दिक मैं आपने बताओं मैं बनाया है एक सूट वैलवेट का अंब्रेला कट में देखियो बताईयो किसा लग गया है आपने बेग कैमरा करका दिखा हूँ हूँ और यह मेरा सूट हो गया है तयार बन के यह सकी स्लीव यह वाड़ी जैसकी स्लीव और यह बनाई है इसकी बेल्ट है बेल्ट भी मैंने खुद ने बनाई है इससे जो इसमें लगाई है स्लीव में और ये वाली लैस इसते ही बनाई है मैचिंग की और ये बनाई है इसकी लटकन प्यारी सीख मैंने तो प्यारी लगे है आप लोग बताई हो कैसी लगी है और बैक गले में लगाया है इसमें मैंन ये वालए लैस और ये है इसकी पैंट पर नीचे मैंने ये वाले लैस लगाई हैं या कैसे ये उर मुम्मी का यह है मैंने अस्तर चपका दिया था तो आप सूख गया है अब इसकी करूंगी सिलाई क्योंकि बहुत बैसात्दी आ रही है तो मुम्मी ने भीशुट तो अब मैं करूँ इसकी सिलाई और मेरा सूट कैसा ला गया यह आप लोग कमेंट में बता देना और सर्दियों के अब तो सर्दियां इतनी रहने रही जा चुकी हैं तो मैं सोची कि तब तक क्यों ना बच्चों के जो हैवी हैवी कोट थे ज्यादा सर्दी के उनने उठा के रख देऊं क्योंकि अलवारियों में बिल्कुल भी स्पेस नहीं है सारी फुल है वह ज़्यादा हो रहे हैं स्कूल के भी और घर के भी मैं सोची आज क्यों ना मैं मोटे मोटे कपड़े उठा कर रख देऊं तो मैंने बेटी के तो यह कपड़े निकाल दिये हैं बेटा ज अधर के बहुत जाता हो गया है तो सब्सक्राइब और सुमारे स्कूल के भी मैं थान्ना बोट पानी आ रहा है है तो इसलिक पानी बोट फट्टा आ रहा है यह फोड़े सेग शूच जया है फिर इन्हें अपचत का सुखा दूनी और आज थारे करन पड़े भी सारे दो ज जी और लगते कंधे मक करिए रिप्ट हऊ गया में पर है थांड लागे में फिर सारे रह जाएंगी अब और और चाओ लगा जाजें तो फोट प्रशा रादा फे लगे ममी आरे बटतां चोंक कर दीना है उतना है इस ने रख बटतां साफ पर जिए जिना इसने प्रतता है प्रूच लगा देऊं ने प्रूच अब लगा देऊं इतने कपड़े सुखते हमें इतने कपड़े उपड़े लगा दें, फेर लगा देऊं। दूप आरे जा रहे हैं। आएगी शाम पत्तु आएगी कहीं।